Hello everyone, welcome back to Kavish academy. Here I will discuss DU entrance exam MSc Biochemistry 2019 paper solution. Okay, now तो DU के अंदर टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं। हंड्रेड में से मैंने टोटल एटी क्वेश्चंस को पार्ट फर्स्ट टू पार्ट फोर तक डिस्कस कर दिया है। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे पार्ट फिफ्थ के अंदर हम नेक्स्ट 81 टू हंड्रेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ओके नाउ तो स्टार्ट करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है then please subscribe my channel and जितने भी आपको वीडियोस देखनी है तो प्ले लिस्ट में जाके चेक कर लेना। Okay now question number 81, what is the approximately the value life of 32 phosphorus. तो यहाँ पे 32 फॉस्फोरस की हाफ लाइफ पूछी गई है। ओके, सो यहाँ पे जो आंसर है that is the option number third, 14 days. कैसे होता है देखते हैं। इसका जो फॉर्मूला होता है हाफ लाइफ का, that is the half life is equal to 0.693 upon lambda. Okay, and lambda की value, lambda is the decay constant and phosphorus का डीके कांस्टेंट होता है that is the 4.86 into ten की power minus two days. Okay, so यहाँ पे इस वैल्यू को पुट करना है। जब पुट करते हैं हम दोनों वैल्यूज़ को, सो आपका आंसर निकल के आता है 14.25 days. Okay, so option number आपका होता है, थर्ड करेक्ट। नाउ नेक्स्ट देखते हैं सुक्रोज इज कंपोज ऑफ। तो सुक्रोज इज कंपोज ऑफ, तो आपको पता है कि सुक्रोज को जब हम आ, ब्रेक करते हैं तो वो कन्वर्ट होता है आपका ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज या फिर ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज को सुक्रोज में। ओके, तो glucose plus fructose equal to sucrose बनता है। सो ऑप्शन नंबर आपका होता है correct fourth. Okay, fructose plus glucose. तो कुछ चीज़ें और इसके बीच में जो बॉन्ड होता है, ज्वाइनिंग के लिए जो बॉन्ड होता है that is the alpha one two, ये भी लर्न करना because B H U biochemistry के अंदर ये पूछा गया है। ओके, नाउ किसी किसी के अंदर पूछ लिया जाता है कि मॉल्टोज किसके किसके आ, किसके बना होता है कंपोज ऑफ, तो ध्यान रखना ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज से बना होता है। ओके, ना अगर लैक्टोज का पूछा जाता है तो ध्यान रखना galactose plus glucose. Okay, now question number 83 देखते हैं। Muscular dystrophy is result of mutation in the, तो जो मस्कुलर डायस्ट्रोफी डिजीज है वो जनरली मेल के अंदर होती है एंड इसके अंदर क्या होता है abnormal gene, okay, lead to mutation of muscles degeneration, muscle degeneration हो जाती है। यहाँ पे जो म्यूटेशन होता है वो आ, जो जीन है वो डुप्लीकेशन या फिर डिलीटेशन की वजह से होता है। तो यहाँ पे mutation in the in the dystrophins. Okay, so option number आपका होता है फोर्थ करेक्ट। इस आ, इस क्वेश्चन को आप अपने हिसाब से भी एक बार देख लेना बिकॉज की ऑफिशियली की आ, नहीं है, ये जो की है वो मैंने बनाई है। ओके, नाउ Uh, question number 84, the immunoglobulin fold primary comprise of. तो यहाँ पे जो immunoglobulin fold is consist of a pair of beta sheet, okay, and beta sheet is anti parallel beta sheet and it is surrounded by hydrophobic core. So यहाँ पे जो पूछा गया comprise of that is a beta sheet, okay, so option number third होता है आपका correct. Now the disease commonly cause so is cause by. तो यहाँ पे लॉक्सो पूछा गया है। Lockjaw disease also known as a tetanus, okay, tetanus को लॉक्सो बोला जाता है एंड इसको इसलिए बोला जाता है बिकॉज जो माउथ होता है वो हार्ड टू ओपन होता है, मीन्स और उसकी जो मसल्स होती है वो बहुत टाइट हो जाती है, जिसकी वजह से जो माउथ होता है वो ओपन हो नहीं पाता है। ओके, ये जो डिजीज़ है वो बैक्टीरियल डिजीज़ है, है ना, बैक्टीरिया के थ्रू ट्रांसफ़र होती है और इस बैक्टीरिया का नाम होता है that is the Clostridium tetani. So option number आपका होता है करेक्ट फर्स्ट। ओके, इस रीजन की वजह से क्या होता है कि ये पॉइजन्स प्रोड्यूस करता है बैक्टीरिया, जिसकी वजह से जो muscles contractions, painfully muscles contractions cause होता है। Okay, now question number 86, the extinction coefficient of a protein at a 280 nanometer is 20 mm minus 1 centimeter minus 1. तो यहाँ पे एक्सटिंक्शन कोफिशिएंट की वैल्यू दे रखी है। ओके, तो एक्सटिंक्शन कोफिशिएंट की वैल्यू क्या है यहाँ पे और 20। तो यहाँ पे आपका ई की वैल्यू है 20। Now absorption of a protein solution at 280 nanometer approximately diluted, measure it create with a path length. Path length कितना दे रखा है 1 सेंटीमीटर एंड एब्जॉर्प्शन कितना दे रखा है 100। नाउ क्या पूछा गया है, what is the concentration of protein solution. यहाँ पे प्रोटीन सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन पूछी गई, मीन्स सी की वैल्यू पूछी गई है। ओके, तो ये जो ऑल ओवर फार्मूला है ये हम बियर लैम्बर्ट लॉ को फॉलो करता है। बियर लैम्बर्ट लॉ का फार्मूला आता है that is the A is equal to E L C. Okay, तो यहाँ पे किसकी वैल्यू निकालनी है हमें, कंसंट्रेशन की, तो C is equal to A upon E L. Okay, A is the absorption, E is the extinction coefficient and the L is the path length. कुछ नहीं, ये वैल्यूज को पुट करना है आपको। तो जब वैल्यू को पुट करते हैं, ए की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड है। ओके, एंड सी की वैल्यू कितनी है आपकी, 20 है, एंड पाथ लेंथ कितना है आपका, 1 है। जब इसको सॉल्व करते हैं तो आपका 0 से 0 कैंसिल, टू टेन, टू फाइव से टेन, ओके, तो 5 आपका आएगा आंसर। तो 5 भी कैसा आएगा, एन एम माइनस वन था या नीचे, तो ये ऊपर जाएगा तो ये आएगा एन एम, ये वैल्यू आएगी। ओके, सो आएगा आपका option number first correct. Okay, that is the 1 M M.
Now question number 87, the value of ionic product of water at 20 degree centigrade is. तो यहाँ पे जो आयोनिक प्रोडक्ट की जो वैल्यू होती है 25 डिग्री सेंटीग्रेड की, मीन्स जो वाटर है, आ, वाटर है वो आयोनाइज हो जाता है into the H plus and O H minus में। ओके, जब 25 की इसकी वैल्यू होती है that is the, uh, 1 into ten की power minus fourteen. Okay, so option number आपका होता है थर्ड करेक्ट। अगर यहाँ पे 0 डिग्री पे पूछा जाता, अगर यहाँ पे 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे पूछा जाता तब आपका आंसर होता, ध्यान रखना, अ, zero in, point eleven into ten की पावर माइनस फोर्टीन। ओके, अगर यहाँ पे 10 डिग्री सेंटीग्रेड होता तब आपका आंसर होता, अ, 0.31 इंटू टेन की पावर माइनस फोर्टीन। ओके, अगर यहाँ पे, अ, 25 होता तो 25 का है ये 1 इंटू टेन की पावर फोर माइनस फोर्टीन। एंड अगर यहाँ पे 100 होता तो यहाँ पे आपका आंसर आता that is the seven point five, ten, seven point five zero into ten की पावर माइनस फोर्टीन। ओके, तो ध्यान रखना। नाउ सो ऑप्शन नंबर यहाँ पे होता है आपका correct third. Question number 88, the effect I P three activation is. तो यहाँ पे जो I P three inositol triphosphate, तो ये क्या करता है, they increase the extra cellular calcium level. So option number होता है फर्स्ट करेक्ट। कैसे देखो, जैसे लाइगेंड बाइंड होता है तो ये जो पाथवे ध्यान रखना I P to वाला पाथवे, तो जैसे ही लाइगेंड बाइंड होता है यहाँ पे जो अल्फा बीटा गामा होती है, तो जो अल्फा यूनिट डिटैच होती है, अल्फा डिटैच होके पी एल सी बीटा के साथ बाइंड होती है। ओके, जैसे ये बाइंड होगी तो ये as a, as a catalyst work करेगा। मीन्स ये जो क्या करेगा, ये जो पी आई पी टू है उसको ब्रेक करेगा into the I P three and D A G, diacyl glycerol में ब्रेक करेगा, तो D A G and I P three. फिर ये जो आई पी थ्री ब्रेक हुआ ये जाएगा आपके जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की सरफेस पे आयन चैनल होता है, यहाँ पे जाएगा, बाइंड होगा, एज ए लाइगेंड काम करेगा। यहाँ पे जैसे ही बाइंड होगा तो यहाँ पे जो आयन चैनल है, कैल्शियम चैनल है, वो ओपन हो जाएगा और कैल्शियम बाहर निकल जाएगा। ओके, मीन्स बाहर वाला क्या है, एक्स्ट्रा सेलुलर है, इंद्र-, अंदर वाला क्या है, इंट्रा सेलुलर है। तो यहाँ पे क्या करेगा, इंट्रा सेलुलर में कैल्शियम के लेवल को इंक्रीज करेगा। ओके, तो ये पाथवे भी आप देख लेना। सो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या है, increase the intracellular calcium level. So option number होता है first correct. Now The role of, uh, the role of cytokinin is to, तो यहाँ पे इसका रोल पूछा गया है। तो इसका रोल क्या होता है कि, अ, ये एज अ लाइगेंड वर्क करता है, है ना। तो ये क्या करता है, ये सबसे पहले प्रोड्यूस किसके थ्रू होता है, यहाँ पे जो, अ, ड्यूओडिनम्स की जो इनर, अ, इनर लाइनिंग होती है, जो आई सेल्स होती है, वो प्रोड्यूस करती है आपकी, अ, सीलो साइटोकाइनिन। ओके, तो ये प्रोड्यूस करती है। अब ये प्रोड्यूस होके, अ, डाइजेस्टिव सिस्टम से जाते हुए ब्लड स्ट्रीम में जाएगी। कहाँ जाएगी? ब्लड स्ट्रीम में। और ब्लड स्ट्रीम में जाते हुए पैंक्रियास के पास पहुँचेगी। ओके, पैंक्रियास के अंदर जो एक्नर सेल्स होती है वहाँ पे एज अ लाइगेंड वर्क करेगी, उसके रिसेप्टर पे जाके बाइंड होगी। जैसे ही उसकी रिसेप्टर पैंक्रियास की रिसेप्टर पे बाइंड होगी तो पैंक्रियास एंजाइम्स का सिक्रेशन करेगा। ओके, मीन्स ओवरऑल चीज़ क्या करी, they stimulate the enzyme secretion from the pancreas. Pancreas के एंजाइम्स की सिक्रेशन को, अ, स्टिमुलेट कर रही है। सो ऑप्शन नंबर सेकंड होता है आपका करेक्ट। ओके, नाउ तो प्रोड्यूस पूछा जाता है तो प्रोड्यूस होता है ड्यूडेनम्स की आई सेल से या फिर न्यूरन ब्रेन की जो न्यूरन सेल्स होती है वहाँ से होता है। और क्या करता है, पैंक्रियास के ऊपर जो रिसेप्टर बाइंड होते हैं उस पर बाइंड होता है और फिर वहाँ पे पैंक्रियास को जो एक्नर सेल्स होती है उसको स्टिमुलेट करता है for the enzyme secretion. Okay, तो ध्यान रखना। सो ऑप्शन नंबर सेकंड होता है आपका correct. Now the salt which is commonly use for salting out effect during extraction of protein is, तो यहाँ पे जो साल्टिंग आउट इफेक्ट के अंदर जो साल्ट यूज करते हैं that is the sodium ammonium sulphate, sorry ammonium sulphate. So option number second होता है आपका correct, ammonium sulphate. Okay, now the most abundant phospholipid in bacterial cell membrane is, तो यहाँ पे जो बैक्टीरियल सेल मेम्ब्रेन है, तो ये जो बैक्टीरियल, अ, सेल मेम्ब्रेन है यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा, अ, प्रेजेंट होता है that is the phosphatidyl ethanol amine. Okay, so option number आपका होता है थर्ड करेक्ट। नाउ नेक्स्ट देखते हैं, the only enzyme belong to Krebs cycle that attach to inner mitochondrial membrane. <clears throat> तो यहाँ पे पूछा गया है ऐसा कौन सा जो इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन के अंदर प्रेजेंट होता है। तो जो Krebs cycle that is the citric acid cycle और टीसी साइकिल भी बोला जाता है। तो इसके जितने भी एंजाइम्स होते हैं, ध्यान से सुनना, इसके जितने भी एंजाइम्स होते हैं they are freely present in the matrix. कहाँ पे? मैट्रिक्स के अंदर प्रेजेंट होता है। बट एक एंजाइम होता है that is the succinate dehydrogenase is present in inner mitochondrial membrane. तो यहाँ पे यही पूछा कि इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में कौन सा एंजाइम प्रेजेंट होता है, that is the succinate dehydrogenase. Okay, so याद रखना ना। Option number, so option number fourth होता है आपका करेक्ट।
Now, the cooperative phenomena of, uh, protein ligand interactions was first determined in. तो जो कोऑपरेटिव बाइंडिंग, कोऑपरेट करना होता है, है ना, मीन्स एक के बाद एक, एक के बाद एक, तो ये फिनोमिना कहाँ होता है? तो जब आपने, अ, हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन के ऊपर चार ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल बाइंड होते हैं, है ना, तो ऐसे देखो, वेट, मान लो कि यहाँ पे ये हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर है, है ना, तो यहाँ पे क्या होता है कि ऑक्सीजन बाइंड होता है, तो पहले एक ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल बाइंड होगा, फिर दूसरा होगा, फिर तीसरा होगा, फिर फोर्थ होगा, है ना। तो मीन्स यहाँ पे एक साथ नहीं होता है, सारा एक एक करके ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल्स बाइंड होगा, तो उसको हम बोलते हैं कोऑपरेटिव फिनोमिना। ओके, सो यहाँ पे, अ, तो आपका आंसर होगा that is the option number first, haemoglobin O two. Okay, तो यहाँ पे जो कर्व होता है वो भी देख लेना, यहाँ पे इस टाइप का कर्व बनता है, अ, मायोग्लोबिन का कर्व, हीमोग्लोबिन का कर्व, तो ये चीज़ जो कर्व है वो भी अच्छे से आप देख लेना। इसको भी मैंने अच्छे से समझा रखा है बी एच यू के, अ, B H U entrance exam paper solution के अंदर, तो देख लेना आप। Now the bond angle between H O H molecule is, तो यहाँ पे वाटर का बॉन्ड एंगल पूछा गया है, तो ऑक्सीजन है, ओके, ऑक्सीजन का बॉन्ड ऐसे बनता है, यहाँ पे दो लोन पेयर होते हैं, है ना, ऐसे फोर लोन पेयर होते हैं। तो यहाँ पे जो बॉन्ड एंगल बनता है, बनता है that is one zero four point zero point five degree. Okay, तो यहाँ पे दे रखा है one zero four point five, so option number third होता है आपका करेक्ट। ना तो नॉर्मल कुछ नहीं है, बॉन्ड एंगल आपको सारे मॉलिक्यूल्स होते हैं जो बायोकेमिस्ट्री में यूज़ आते हैं, सबकी बॉन्ड एंगल आप एक बार देख लेना। Now the class of immunoglobulin present in a higher concentration of blood of a human newborn is, तो यहाँ पे जो न्यूबॉर्न बेबी होता है, है ना, तो न्यूबॉर्न के अंदर जो प्लेसेंटा को सबसे पहले क्रॉस करती है वो होती है, प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकती है दैट इज द आईजीजी, है ना। तो इस रीज़न की वजह से जो न्यूबॉर्न बेबी होता है उसके अंदर आईजीजी की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है। क्यों होती है? क्योंकि वो, क्योंकि वो प्लेसेंटा की बैरियर को क्रॉस कर सकती है। ओके, सो ऑप्शन नंबर आपका फोर्थ होता है करेक्ट। एक सीक्वेंस याद रख लेना हमेशा, है ना, सबसे ज़्यादा किसकी कंसंट्रेशन, जी की, आई जी जी की, फिर ए की, फिर एम की, फिर डी की, फिर ई की। तो ये सीक्वेंस याद रखना गम दे। बहुत सारे एग्जाम, हर, हर एंट्रेंस एग्जाम की पेपर सॉल्यूशन के ये अंदर, के अंदर ये क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट आता है। Now IgM antibody can bind to, तो यहाँ पे जो आईजीएम होता है वो कितने एपिटोप से बाइंड हो सकता है, तो यहाँ पे ध्यान रखना कि वो पेंटावेलेंट इन स्ट्रक्चर में होता है, फिर पाँच होता है, है ना, ऐसे ऐसे होता है इसका one two three four five, okay. तो यहाँ पे उसकी सरफेस पे कितना, कितने एंटी, एंटी, एंटीजन्स बाइंड हो सकते हैं, मीन्स टेन, एक के पास दो होता है तो और फाइव के पास कितना होगा, टेन होगा, तो ten epitope, they can bind to ten epitope. So option number आपका होता है second correct. Okay, now calcitonin by, तो कैल्सिटोनिन ये अगेन बहुत बहुत ज़्यादा रिपीटेटिव क्वेश्चन है, तो ध्यान रखना इसके मीन्स घुमा फिरा के कैसे भी करके इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो calcitonin is secreted by the thyroid hormones. Okay, so option number आपका होता है फोर्थ करेक्ट। तो यहाँ पे हमने, अ, टेन, अ, टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस को डिस्कस किया, मीन्स इसी के साथ आपका डीयू बायोकेमिस्ट्री का पेपर सॉल्यूशन होता है कंप्लीट। ओके, तो हमने टोटल फाइव पार्ट के अंदर टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है। ओके, तो मेरी सजेशन आपकी यही है, अगर आप, अ, इस DU बायोकेमिस्ट्री एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप D-, B H U biochemistry के पेपर सॉल्व ज़रूर करना, because fifty percent questions D U and, अ, दोनों की रिपीटेटिव है, आप खुद चेक कर लेना। ओके।